नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। दोस्तों आप सबके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ लेके आए हैं कि Central Silk Board में अच्छा खासा वैकेंसी आया है स्पेशल यूडीसी के लिए। जो दोस्त लोग ग्रेजुएट हैं उनके लिए अच्छा चांस आया है और इसका सिलेबस भी वही है जो आप लोग हर एक एग्ज़ाम के लिए पढ़ते हैं, GK, GS, reasoning, math, English वही है। ओके, जो दोस्त लोग यूडीसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। इसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपको जल्दी जल्दी से बता देते हैं। ओके दोस्तों, ये वैकेंसी कहाँ आया है तो ये Central Silk Board में आया है। ये कहाँ है? बेंगलुरु कर्नाटका में है और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है। ओके, तो आप लोग आसानी से इसका अप्लाई कर सकते हैं, कोई स्टेट लैंग्वेज का लफड़ा नहीं है। ओके दोस्तों, चलिए आपको दिखाते हैं कि इसमें कौन-कौन सा पोस्ट के लिए अप्लाई निकला है। तो कंप्यूटर ऑपरेटर है, असिस्टेंट है, बहुत सारा इसमें पोस्ट है, लेकिन आपको हम इसके बारे में बता रहे हैं अपर डिवीजन क्लर्क के बारे में। टोटल 85 पोस्ट है, अच्छा खासा है पोस्ट, आप लोग इसका अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं, एससी के लिए 12 है, एसटी के लिए 6 वैकेंसी है, ओबीसी के लिए 22 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 8 है और यूआर के लिए 37 है। टोटल 85 वैकेंसी है। इसमें एक्स सर्विसमैन के लिए 8 वैकेंसी रिजर्व है। ओके, और जो दिव्यांग दोस्त लोग हैं उनके लिए 4 वैकेंसी रिजर्व है। ओके, तो ये अच्छा खासा चांस आया है। यदि आप चाहते हैं इसका अप्लाई करना तो अप्लाई कर सकते हैं और इसका एग्ज़ाम दे के आप अपना एक जॉब सेंट्रल गवर्नमेंट में पक्का कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रही वैकेंसी की बात। और अब इसका इंपॉर्टेंट डेट क्या है, कहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर होगा, इसका exam pattern क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसका इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, सब कुछ आपको जल्दी से बता दे रहे हैं। ओके, तो दोस्तों सबसे पहले ये देख लें कि ये यूडीसी किस लेवल का पोस्ट है। तो ये लेवल 4 का पोस्ट है, जैसा कि सेंट्रल गवर्नमेंट में रहता है। और इसके बाद दोस्तों हम लोग देख लें कि इसका इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या-क्या है। यूडीसी के लिए, अपर डिवीजन क्लर्क के लिए इसको एसएसए भी कहा जाता है, सीनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट भी कहा जाता है। और इसके लिए जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है दोस्तों, आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए और 35 का स्पीड होना चाहिए इंग्लिश में, या फिर 30 का स्पीड होना चाहिए हिंदी में टाइपिंग का। ये इसका इसेंशियल क्वालिफिकेशन है। कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा जा रहा है, तो आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तभी आप यूडीसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, इसके बाद दोस्तों ये देख लें कि इसमें मैक्सिमम एज लिमिट क्या रखा गया है। तो यूडीसी के लिए जो एज लिमिट है दोस्तों 18 से 25 साल है। 18 से 25 साल जनरल के लिए है, ये अच्छी बात नहीं है। 18 से 27 तक रहता है सेंट्रल गवर्नमेंट में, उतना इसको रखना चाहिए। पता नहीं इसके आरआर में 18 से 25 तक क्यों रखा गया है। और अब बहुत सारे दोस्त लोग ये बोलेंगे कि ये आरआर क्या होता है, तो ये हर एक डिपार्टमेंट का एक रिक्रूटमेंट रूल होता है जो अपना अपना अलग अलग डिपार्टमेंट बनाता है। ओके, आप यदि ओबीसी हैं तो आपको 3 साल का मिलेगा छूट, आप यदि एससी एसटी हैं तो आपको 5 साल का छूट मिलेगा अप्लाई करने में। ओके, चलिए अगला देख लेते हैं अब। तो दोस्तों देख लें कि इसका एग्ज़ाम सेंटर कहां कहां रखा गया है। जम्मू कश्मीर लद्दाख में रखा गया है, हिमाचल प्रदेश में, दिल्ली में, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल, असम, ओडिशा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, यानी कि सभी स्टेट में एक एक, लेकिन महाराष्ट्र में दो सेंटर रखा गया है, नागपुर और मुंबई को। तो आप लोग देख लें कि किस स्टेट से हैं और उसका सेंटर कहाँ पे है। और अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं अगला। और अब दोस्तों इसका एग्जामिनेशन फ़ीस का बात आप लोग देख लें तो आप लोग यदि यूडीसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, यानी कि वो आता है ग्रुप सी में, तो उसके लिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का साढ़े सात सौ रुपया लगेगा, यानी कि सात सौ पचास रुपया लगेगा। आप महिला हैं, एससी हैं, एसटी हैं, दिव्यांग हैं और एक्स सर्विसमैन हैं तो कोई फीस नहीं लगेगा। ओके, आप किसी भी कैटेगरी के महिला हैं तो आपको कोई फीस नहीं लगेगा। ओके, तो ये एग्जामिनेशन फ़ीस है दोस्तों। और अब चलिए हम लोग देख लेते हैं अगला। दोस्तों अब देख लें इसका जो इंपॉर्टेंट डेट है 24 दिसंबर से अप्लाई स्टार्ट हो चुका है और लास्ट जो डेट है अप्लाई होने का वो सिक्सटीन जनवरी है। तो आप लोग अच्छा से देख लें, अभी इसमें टाइम है, आप लोग यदि अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें ऑनलाइन एग्जाम यानी कि सीबीटी का जो डेट दिया है वो फरवरी मार्च दिया है, तो मैक्सिमम चांस है कि मार्च तक आपका एग्जाम हो जाएगा। और रिजल्ट के लिए भी दोस्तों दे दिया है मार्च में ही आ जाएगा, तो बहुत ही फास्ट प्रोसेस होगा। तो आपका यदि एक अच्छा सा तैयारी है तो आप इसका अप्लाई जरूर करें। ओके, अब आइए दोस्तों लास्ट में हम लोग देख लेते हैं इसका सिलेबस क्या है। डीसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, स्टेनोग्राफर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, सभी के लिए सेम सिलेबस है आपका। इसमें इसमें रीजनिंग से 30 क्वेश्चन रहेगा 30 नंबर का, जनरल अवेयरनेस से 30 क्वेश्चन रहेगा 30 नंबर का, मैथ से 30 क्वेश्चन रहेगा 30 नंबर का, और इंग्लिश से 30 क्वेश्चन रहेगा 30 नंबर का। टोटल 120 क्वेश्चन 120 नंबर का। ओके, और, और इसमें अलग अलग टाइमिंग होगा सभी के लिए, आधा आधा घंटा सभी के लिए दिया गया है, एनफ टाइम दिया गया है। तीस क्वेश्चन जीके में आधा घंटा का टाइम बहुत ही ज़्यादा है, दस मिनट काफ़ी होता है, लेकिन जो है टाइम एनफ है। आप लोग यदि चाहते हैं इसका अप्लाई करना, आपका यदि जीके रीजनिंग मैथ इंग्लिश में अच्छा खासा तैयारी है तो आप इसका अप्लाई ज़रूर करें और बहुत जल्द इसका रिजल्ट दे के ज्वाइनिंग भी दे सकता है। तो दोस्तों आप लोग के लिए अच्छा चांस है, आप लोग ग्रेजुएट लेवल का जॉब लेना चाहते हैं, आपका इसेंशियल क्वालिफिकेशन एज लिमिट इसके अनुसार है तो आप इसका अप्लाई जरूर करें। ओके, और इसके अलावा भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट्स करें, रिप्लाई देने का कोशिश करें। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।